21 जून 2020 रविवार को हलहारिणी अमावस्या भी है और इसी दिन सूर्य ग्रहण और फादर्स डे का भी संयोग बन रहा है। इसी के साथ इस दिन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी मनाया जाएगा। इस बार 21 जून को एक साथ चार संयोग बन रहे हैं। इस बार कोरोना के चलते हलहारिणी अमावस्या के दिन नदियों में स्नान करने की जगह घर में ही गंगा जल की कुछ बूंदें पानी में मिलाकर स्नान करना उचित रहेगा। हिन्दू धर्म में अमावस्या बेहद महत्वपूर्ण है। हलहारिणी अमावस्या के दिन हल का पूजन, सूर्य पूजन एवं अर्घ्य देना तथा पितरों का तर्पण करना अति फलदायी रहेगा। डीएनएक्स धर्म कर्म में आइए जानते हैं इस दिन पितरों को तृप्त और प्रसन्न करने के सरल उपाय। प्राचीन शास्त्रों के अनुसार अमावस्या तिथि के स्वामी पितृदेव हैं, अतः पितरों की तृप्ति के लिए इस तिथि का अत्यधिक महत्व है। इसी दिन सूर्य ग्रहण होने से ग्रहण काल के दौरान घर के पूजा स्थानों में मूर्तियों का स्पर्श नहीं करना उचित रहेगा तथा गायत्री मंत्र, महामृत्युंजय मंत्र और सूर्य मंत्र का जाप करना लाभदायी होगा। अमावस्या का दिन पितरों की स्मृति करने और श्रद्धा भाव से उनका श्राद्ध करने के लिए अत्यंत शुभ होता है। इस दिन बहुत से जातक अपने पितरों की शांति के लिए हवन, ब्राह्मण भोज आदि कराते हैं और साथ ही दान दक्षिणा भी देते हैं। इस दिन अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस होने से जीवन में योग को अपनाना शुभ रहेगा और सेहतमंद बने रहने में मदद मिलेगी। अमावस्या उपवास को करने से अमावस्या उपवास को करने से मनोवांछित उद्देश्य की प्राप्ति होती है। इसी दिन फादर्स डे होने के कारण पितृ पूजन करना, पिता की सेवा अथवा उनकी आज्ञा का पालन करना चाहिए। विष्णु पुराण के अनुसार श्रद्धा भाव से अमावस्या का उपवास करने से पितृगण ही तृप्त नहीं होते, अपितु ब्रह्मा, इंद्र, रुद्र, अश्विनी कुमार, सूर्य, अग्नि, अष्टवसु, वायु, विश्वदेव, ऋषि, मनुष्य, पशु पक्षी और सरीसृप आदि समस्त भूत प्राणी भी तृप्त होकर प्रसन्न होते हैं। जिन व्यक्तियों की कुंडली में पितृदोष हो, संतानहीन योग बन रहा हो या फिर नवम भाव में राहु नीच के होकर स्थित हो, उन व्यक्तियों को अमावस्या पर उपवास अवश्य रखना चाहिए। हिंदू धर्म में अमावस्या तिथि का अत्यधिक महत्वपूर्ण स्थान है। शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना गया है कि देवों से पहले पितरों को प्रसन्न करना चाहिए, तभी किसी भी पूजन का वांछित फल प्राप्त होता है।